श्रुति की नई नई शादी हुई होती है। उसका ससुराल एक दूसरे शहर में होता है और ससुराल में आने पर जब वो सब्जी बनाती है, तभी उसके हाथ की सब्जी उसके घर वालों को बिल्कुल पसंद नहीं आती। हे भगवान, अरे ये कैसी सब्जी बनाई है तूने? आज तक मैंने इतने बेस्वाद सब्जी कभी नहीं खाई। तूने तो पूरे मुंह का स्वाद ही खराब कर दिया। अरे श्रुति भाभी, आपने ये कौन से ग्रह की सब्जी बनाई है? इतना बुरा खाना भगवान किसी के भी नसीब में ना लिखे। क्या भाभी, मुझे लगा कि जब आप घर पे आओगे तब हम सबको बढ़िया बढ़िया सा खाना बनाकर खिलाओगी, लेकिन नहीं, आपने तो सारे अरमानों पर पानी फेर दिया। अरे नहीं काजल, मैं खाना तो वाकई में अच्छा बनाती हूँ। मेरे मायके में मैं जब खाना बनाती थी तब सभी लोग उंगलियां चाटते रहते थे। हो सकता है कि यहाँ की सब्जी ही खराब हो, क्योंकि मेरे यहाँ पर तो सामने ही गार्डन में हमने सब्जियां उगाई है और उन्हीं को तोड़कर ही मैं सब्जी बनाती थी। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि यहाँ की सब्जी ही खराब है, बाकी मैंने तो खाना एकदम अच्छा बनाया है। अरे ऐसे कैसे खराब है? तू आने के पहले तक तो सब्जियां अच्छी ही थी, फिर अचानक से ये बदलाव कैसे हो सकता है? अरे माँ जी, रातों रात चीजें बदल जाती है। मैं कह रही हूँ ना, कमी ना तो मुझ में है और ना ही खाना बनाने की स्टाइल में है। सारा का सारा दोष सब्जी में ही है। सब्जी ही बाजार से खराब होकर आई है। लेकिन भाभी, अरे काजल, जब श्रुति इतना कह रही है तो हो सकता है ना कि वाकई में सब्जी खराब हो, क्योंकि जब मैं श्रुति के मायके गया था तब उसने मुझे बहुत ही स्वादिष्ट पकवान बनाकर खिलाए थे। और आजकल हमारे शहर का मौसम भी काफी खराब हो गया है और ऐसे में सब्जियों की क्वालिटी पर असर पड़ सकता है। देखा ना, ये बेचारा नितिन मेरी बात अच्छे से समझ गया, लेकिन आप दोनों को तो सुनना ही नहीं है। आप दोनों को तो मुझ पर बस राशन पानी को लेकर चढ़ना आता है और कुछ नहीं आता। मीना और काजल उसे कुछ नहीं बोलती और अब वैसे ही श्रुति जो भी खाना बनाती है वो बेस्वाद ही बनता है और काजल और मीना को ये बात नहीं पचती। माँ, अचानक से ऐसे कैसे सब्जी का टेस्ट बदल सकता है? मुझे तो दाल में, मेरा मतलब सब्जी में कुछ काला लग रहा है। हमें बात की तह तक जाना चाहिए। लेकिन कैसे काजल? देखो माँ, आप एक काम करो, आज आप चुपके से एक सब्जी बना लो। श्रुति भाभी दोपहर को बाहर जाने वाली है, तभी आप वो सुबह लाई हुई पालक की सब्जी बना दो और तब देखना कि आपके हाथ से भी वो सब्जी बेस्वाद बनती है या स्वादिष्ट बनती है। हाँ काजल बेटा, ये बहुत ही अच्छा प्लान बनाया है तूने। इससे ये साफ हो जाएगा कि असल में खोट सब्जियों में है या फिर मेरी बहू में। लेकिन उन दोनों की ये बात श्रुति सुन लेती है और वो दोपहर को मॉल ना जाकर जब मीना पालक की सब्जी बना देती है, तब चुपके से उसमें एक पाउडर छिड़क देती है और उस सब्जी को अच्छे से मिला देती है। <laughs> मेरी ये सास और ये ननद खुद को बड़ा शेर समझती है, लेकिन उन्हें नहीं पता कि मैं भी सवा शेर हूँ। अगर इन्हें पता चल गया कि मुझे सब्जी बनाने नहीं आती तो ये लोग मुझे कमजोर और नाकारा समझेंगे और मेरी इज्जत भी नहीं करेंगे। लेकिन मैं मेरा एटीट्यूड बनाए रखना चाहती हूँ और उसके लिए मुझे जो भी करना पड़े मैं वो सब करूँगी। अब इस पाउडर की मदद से माँ जी के हाथ की बनी यह पालक की सब्जी एकदम बेस्वाद बन जाएगी। फिर बाद में जब उस सब्जी को सभी लोग खाते हैं तब उस सब्जी को चख कर मीना और काजल दोनों हैरान रह जाती है। अरे माँ, आपने ये कितनी घटिया सब्जी बनाई है, अरे इसमें तो बिल्कुल भी टेस्ट नहीं है। देखा ना, मैंने आप दोनों को पहले ही कहा था, लेकिन आपने मेरी बात बिल्कुल नहीं मानी। अब देखो सब्जी का स्वाद कितना बिगड़ा हुआ है। लेकिन ऐसे कैसे हो सकता है? मैंने तो पालक को अपने हाथों से साफ किया था और पालक की जुड़ी भी काफी अच्छी थी। शायद सब्जी होने के बाद मुझे उसे टेस्ट करना चाहिए था। अगर उसी वक्त मुझे उसका स्वाद पता चल जाता तो मैं आप लोगों को ये सब्जी परोसती ही नहीं। पता नहीं आजकल ये क्या चल रहा है, अचानक से सब्जियां इतनी खराब कैसे आने लगी है। सच में पापा जी, यहाँ की सब्जियां तो बहुत ही खराब है, लेकिन मेरी मा की सब्जियां, उफ, उनकी तो बात ही अलग है। मेरे मायके के बगीचे में मेरी माँ खुद अपने हाथों से सब्जियां उगाती है। वहाँ की सब्जियों में और यहाँ की सब्जियों में जमीन आसमान का फर्क है। लगता है इस शहर की सब्जियों में काफी ज्यादा मिलावट होती है और ये सब हमारी जान के लिए काफी हानिकारक हो सकता है। हाँ बहू, तुमने बिल्कुल सही कहा। मैं तो कहता हूँ कि अभी कुछ दिनों के लिए तुम तीनों कोई सब्जी ही मत बनाओ, दाल चावल और रोटी ही बनाओ, उसी से हम अपना पेट भर लेंगे। हाँ पापा जी, आपने तो मेरे मुंह की बात छीन ली। मैं भी यही कहने वाली थी और हम सबकी सेहत के लिए यही सही रहेगा। ठीक है बहू, जब तक सब्जियां ताजी और स्वाद वाली ना आ जाए तब तक थोड़े दिनों के लिए अलग-अलग प्रकार की दालें ही बनाओ।
श्रुति बहुत खुश होती है क्योंकि उसे जो चाहिए था वही होता है, उसका काम हो जाता है और अब उसे केवल दाल चावल और रोटियां ही बनानी पड़ती है। वही दूसरी तरफ उसकी ननद काजल ये सब देखकर एकदम चकित हो जाती है। फिर एक रोज ऑफिस में नितिन का दोस्त आलोक टिफिन बॉक्स में मेथी की सब्जी लेकर आता है जो कि काफी स्वादिष्ट होती है। यार आलोक, ये मेथी की सब्जी तो एकदम कमाल की बनाई है भाभी ने, सच में मजा ही आ गया यार। Thanks Nitin, मेरी घरवाली तो एकदम मास्टर शेफ है, हर रोज कुछ ना कुछ टेस्टी और मजेदार खाना बनाती है, इसीलिए मैं अपने आप को बड़ा लकी मानता हूँ। आलोक की बात सुनकर नितिन अब सोच में पड़ जाता है और वो घर आकर श्रुति को ये सारी बातें बताता है। मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा श्रुति, आलोक के घर से आई हुई मेथी की सब्जी कितनी स्वादिष्ट बनी थी, तो फिर हमारे घर की सब्जी स्वादिष्ट क्यों नहीं बन रही? आखिर क्या माजरा है? तुम्हारा ये सर। क्या? अरे वो तुम्हारा दोस्त किसी और एरिया में रहता है, वहां पर उसकी बीवी को मिल गई होगी कोई अच्छी सब्जी। अब जरूरी थोड़ी ना है कि हर जगह की सब्जियां खराब ही हो, और अगर किसी जगह की सब्जियां खराब मिलती है तो वहां के कुछ कुछ सब्जियां अच्छी भी तो हो सकती है ना। और अब इसमें मैं क्या कर सकती हूँ? मेरा तो मायका ही सही था, वहां की सब्जियां तो लाजवाब थी, उनके स्वाद का तो कोई तोड़ नहीं, कोई मुकाबला नहीं। अच्छा, ऐसी बात है क्या? हाँ नितिन, और मैंने तुम्हें ये बात पहले भी कही है और अब दोबारा कह रही हूँ, अगर सब्जी में पहले से ही फॉल्ट रहेगा तो वो सब्जी अच्छी नहीं बनेगी, फिर चाहे आप उसे कितना भी अच्छे से धो लो। और हाँ, आइंदा से मुझे यह सास बनकर सुनाने मत चले आना, वरना मैं तुम्हें अच्छे से जवाब दूंगी। बेवकूफ कहीं के। अरे नहीं श्रुति, तुम मुझे गलत समझ रही हो, मैं तो बस वो। चुप रहो अब और जाओ, जाकर फ्रेश हो जाओ। अब श्रुति हर बार यूं ही अपनी माँ की सब्जियों की डींगे हाँकती रहती है। ऐसे ही एक दिन जब काजल और मीना मोहल्ले में सब्जी खरीदने जाती है, तभी अरे क्या भैया जी, आप तो आजकल एकदम बुरी सब्जियां बेच रहे हो, आपकी सब्जियों में तो स्वाद बिल्कुल भी नहीं होता, हमें तो बस दाल पे ही गुजारा करना पड़ रहा है। अरे बहन जी, ये आप कैसी बातें कर रही हो? हमारी सब्जियां पूरे मोहल्ले में नंबर वन है, हर कोई हमारी कितनी तारीफ करता है और केवल आप ही हो जो इतनी बुराई कर रही हो। अरे अगर तुम्हारी सब्जी इतनी ही अच्छी है तो फिर मेरे घर की सब्जी में स्वाद क्यों नहीं आ रहा? अब ये तो आपको ही पता मीना बहन, हमारे घर की सब्जियां तो बड़ी अच्छी बनती है। हाँ मीना बहन, इनकी सब्जियां तो काफी फ्रेश होती है, मैं तो रोज ही इनसे लेती हूँ, तो फिर आपकी ही सब्जी कैसे बिगड़ रही है? और आपको पता है क्या, दूसरे मोहल्ले में खराब क्वालिटी की सब्जियां मिलती है और एकदम बेस्वाद भी होती है, लेकिन ये भैया तो एकदम अच्छी सब्जियां लाते हैं जो दाम और स्वाद दोनों में भी एकदम अच्छी होती है। उनकी बातें सुनकर काजल और मीना एकदम चौंक जाती है और उन्हें अब सारी बातें समझ आती है कि श्रुति ही सब्जी को सही से नहीं बना रही। और ये बात तब पूरी तरह साफ हो जाती है जब काजल को श्रुति के कमरे में मिलावट वाला पाउडर मिलता है, जिसके साथ उसका बिल भी होता है। ये देखो माँ, ये वही मिलावट वाला पाउडर है और ये रहा इसका ये बिल। इस पर तो तीन तारीख लिखी हुई है और आपने तो वो सब्जी तीन तारीख को ही बनाई थी। इसका मतलब भाभी ने आपकी सब्जी में मिलावट की थी ताकि उसका स्वाद बिगड़ जाए और वो आपकी सब्जी को घर वालों की नजरों में खराब साबित कर सके और सारा इल्जाम सब्जी की क्वालिटी पर जाए, ना कि उसके बनाने वाले पर। अच्छा, तो अब समझ आई सारी बात। इस चुड़ैल ने ये सब अच्छा नहीं किया है, अब तो इसकी पोल खोलनी ही होगी। बहुत उड़ती है ना ये अपनी माँ की सब्जियों पर। अब तो रुक जा बेटा, मैं तुझे दिखाती हूँ। फिर एक दिन मीना और काजल श्रुति को घुमाते घुमाते दूसरे शहर लेकर आते हैं, जहाँ पर वो अचानक से उसके मायके जाने का प्लान बनाते हैं। और ये बात सुनते ही श्रुति घबरा जाती है। क्या कहा? मेरे मायके में? लेकिन उसकी क्या जरूरत है? हे भगवान, अगर इन लोगों ने मुझे सब्जी बनाने को कह दिया तब मैं क्या करूंगी? उस बार तो मैंने नितिन को झूठ कह दिया था कि वो सब्जी मैंने बनाई थी, लेकिन असल में तो वो सब्जी माँ ने बनाई थी। लेकिन आज तो ये लोग मेरे सामने ही होंगे, अब मैं क्या करूंगी? बहू, किस सोच में पड़ गई तू? अरे कुछ नहीं माँ जी, शायद आज माँ घर पर नहीं रहेगी। अरे नहीं श्रुति बहू, तू फिक्र मत कर, तेरी माँ घर पर ही है। मैंने समधन जी से बात कर ली है और उन्होंने ही मुझे बताया है कि आज वो घर पर ही है। हाँ भाभी, अब आप चिंता मत करो और चुपचाप चलो, और उसी बहाने हमें आपकी माँ के बगीचे की सब्जियों को देखने का सौभाग्य प्राप्त होगा। और हाँ भाभी, अभी आपको वो अच्छी क्वालिटी वाली सब्जी को हमें बनाकर खिलाना होगा। उन दोनों की बातें सुनकर श्रुति को अब पसीने छूटने लगते हैं। फिर कुछ ही देर में वो तीनों उसके मायके पहुंचती है। चल बहू, अब जल्दी से अपने बगीचे की सब्जी तोड़कर हमारे लिए गर्मा गर्म रोटी सब्जी बना दे, बहुत भूख लगी है हमें। लेकिन माँ जी, वो मैं क्या हुआ भाभी, अचानक से आपकी बोलती बंद क्यों पड़ गई? मानो आपको कोई सांप सूंघ गया हो।
अरे इस गधेड़ी से आप खाना बनाने के लिए क्यों कह रहे हो? ये कुछ भी बनाती है और इसे ठीक से कोई सब्जी बनाने भी नहीं आती, इसीलिए मैं कह रही हूँ इसे कहकर कोई फायदा नहीं है। क्या? श्रुति की माँ उसकी इज्जत का पंचनामा कर देती है और मीना और काजल को वो सारी सच्चाई बताती है। माँ जी, काजल, मुझे माफ कर दो, कमी तो हमेशा से ही मुझ में ही थी, मैं ही अच्छी सब्जी नहीं बना पाती और मैंने ये सच आप लोगों से इसीलिए छुपाया ताकि आप लोग मुझे कमजोर या बेवकूफ ना समझो और मेरे साथ बुरी तरह से पेश ना आ सको। अगर मैं आप लोगों को सच बता देती तो आप लोगों के सामने मेरी क्या इज्जत रह जाती और इसी के चलते मैंने वहाँ की सब्जियों में खोट निकाला और तो और आपकी सब्जी में भी मैंने मिलावट की ताकि सबको यही लगे कि खोट तो सब्जियों में ही है। अरे बेवकूफ लड़की, अगर तुझे खाना बनाने नहीं आता तो तू हमें पहले ही बता देती ना, इसमें तेरी इज्जत कम होने वाली कौन सी बात है। अरे मैं तुझे सब्जी बनाना सिखा देती, काजल को भी मैंने ही सब सिखाया है, वैसे ही तुझे भी सिखा देती। हाँ भाभी, आप एक बार हमसे बात तो कर लेती। हे भगवान, इतना सब हो गया और मुझे कुछ भी पता नहीं चला। श्रुति, ये तूने बहुत गलत काम किया है बेटा, तुझे कम से कम मुझे तो बता देना चाहिए था। मुझे लगा कि तेरे ससुराल में नौकरानी होगी, इसीलिए कोई टेंशन की बात ही नहीं होगी, लेकिन मैंने इन सब के बारे में सोचा ही नहीं। समधन जी, मुझे माफ कर दीजिए, मुझे इसे पहले ही सब सिखा देना चाहिए था। नहीं माँ, आप माफी मत मांगिए, क्योंकि सारी गलती मेरी ही है। आपने मुझे पहले भी सिखाने की बहुत कोशिश की, लेकिन मैंने आपकी कोई बात नहीं मानी। और माँ जी, मुझे माफ कीजिए, अब आगे से मैं ऐसा नहीं करूँगी। अब आपसे मैं सारी सब्जियां बनाना सीखूंगी और सबको स्वादिष्ट और बढ़िया खाना खिलाऊंगी। इस तरह अंत में श्रुति सबके सामने अपनी गलती मान लेती है और धीरे धीरे वो अपनी सास से सारी सब्जियां बनाना सीख जाती है और सबके लिए अच्छे अच्छे पकवान बनाकर वो सबका दिल जीत जाती है। नकुल अपनी माँ महिमा और पिता बलवंत के साथ रहता है। एक दिन की बात। अरे माँ, जल्दी से नाश्ता दे दो, मुझे ऑफिस के लिए लेट हो रहा है और ऊपर से मेरे पेट में जोर जोर से चूहे दौड़ रहे हैं। हाँ बेटा, लाती हूँ नाश्ता, लेकिन उससे पहले तू ये देख ले। इतना कहकर महिमा डाइनिंग टेबल पर कुछ लड़कियों की तस्वीरें रख देती है, जिन्हें देखकर नकुल काफी चिढ़ जाता है। ओफो माँ, फिर वही बात। देख नकुल बेटा, तेरी उम्र की सारी लोगों की शादियां हो चुकी है, अब कब तक अकेला रहेगा तू? इन तस्वीरों में से ही कोई अच्छी लड़की देख ले और कर ले शादी। और नहीं तो क्या, इस लड़के ने तो ठान ही ली है कि इस जन्म में तो ये हमें बहू का सुख देगा ही नहीं। अरे माँ, मेरे होते हुए आपको बहू की क्या जरूरत है? मैं ही आपका बेटा हूँ और आपकी बहू भी मैं ही हूँ। क्यों कामों का इतना टेंशन पालना है? कुछ नहीं रखा है शादी वादी में। मैं अकेला ही आप दोनों के लिए काफी हूँ। इस घर में बहू की कोई जरूरत नहीं है। नहीं बेटा, तू हमारी बात नहीं समझ पा रहा। बहू जब यहाँ पर आएगी तब यह ईंट और पत्थर का मकान सही मायनों में घर बनेगा। बहू अपने ससुराल को जोड़े रखती है, वो नहीं तो कुछ भी नहीं है बेटा। देखो माँ, इससे पहले भी ये बात मैंने आपको कई बार बताई है और आज फिर से मैं वही टेप दोहराऊंगा। मुझे शादी नहीं करनी है माँ, इसीलिए प्लीज आप मुझे फोर्स करना बंद कर दीजिए। नकुल एक ही बात बार बार कहता रहता है कि उसे शादी करनी ही नहीं है, इसीलिए महिमा और बलवंत हर पल चिंता में रहते हैं। एक दिन नकुल अपने ऑफिस के दोस्त राजीव के साथ ऑफिस के कैंटीन में खाना खा रहा होता है। और बता राजीव, कैसे है सब घर पर? और भाभी वो कैसी है? अब क्या बताऊं यार तुझे नकुल, हम दोनों के बीच में तो रोज झगड़े होते हैं। हम दोनों एक दूसरे से शादी के पहले कितना प्यार करते थे, लेकिन शादी के बाद उतना ही एक दूसरे से नफरत करते हैं। अरे समझदारी नाम की कोई चीज ही नहीं बची हमारे रिश्ते में। क्या बात कर रहा है तू राजीव, लेकिन जो भी है तू टेंशन मत ले और भाभी के साथ प्यार से रह। I hope सब कुछ जल्द ही ठीक हो जाएगा। नकुल के मन में तो पहले से ही शादी के लिए इनकार था, लेकिन राजीव की बातें सुनने के बाद नकुल तो शादी का नाम सुनकर और भी ज्यादा चिढ़ने लगता है। फिर एक दिन नकुल की चाची इमरती मिठाई का डब्बा लेकर उनके घर जाती है। क्या बात है इमरती, बिट्टू का रिश्ता पक्का हो गया क्या? हाँ जीजी, मैं तो बहुत खुश हूँ। जेठ जी लीजिए ना, मुंह मीठा कीजिए। और नकुल बेटा तुम भी लो, अब तुम्हारे आगे तुम्हारे छोटे चचेरे भाई की शादी हो रही है। लगता है तुम तो वो सलमान खान की तरह कुंवारे ही रहोगे, इसीलिए तुम तो बस दूसरों की शादी की ही मिठाई खाओ। <laughs> जी चाची जी, बधाई हो। आपका तो पता नहीं जीजी, लेकिन मैं तो बहुत ज्यादा खुश हूँ। अब आखिरकार मेरे आराम करने के दिन आने वाले हैं। बहू के आने के बाद मेरी तो हर एक काम से छुट्टी हो जाएगी। सास बनने का भी अपना ही मजा होता है और अब आने वाले कुछ दिनों में मैं वो सारे मजे करने वाली हूँ। <laughs> ये तो बहुत ही अच्छी बात है इमरती, मैं भी तुम्हारे लिए बहुत खुश हूँ। भगवान बिट्टू और उसकी होने वाली बीवी को हमेशा एक साथ रखे। फिर थोड़ी देर बाद इमरती चली जाती है और महिमा काफी गुस्सा हो जाती है। देख लिया बेटा, तुमसे छोटा है बिट्टू, लेकिन उम्र रहते ही वो शादी भी करने वाला है। अरे कब तक हम यूं दूसरों की शादियों में जाते रहेंगे? तू कब शादी करेगा? हाँ बेटा, हमें भी सबको खुशखबरी देनी है। हमें भी अपने बेटे की शादी के कार्ड छपवाने हैं और रोज सुबह बहू के हाथ की चाय पीनी है। हाँ बेटा, अब मैं भी और कितने दिन काम कर पाऊंगी? मुझे भी तो बहू का सहारा चाहिए ना। ये सब बातें नहीं सोचता क्या तू? अरे माँ, अगर आपको काम करवाने के लिए बहू चाहिए तो मैं आपके लिए घर में नौकरानी रखवा देता हूँ। इस सब के लिए बहू की क्या जरूरत है? अरे नालायक बेअकल, एक सास बहू का रिश्ता खट्टा मिट्टा होता है। अगर नौकरानी लाएगा तो मैं झगड़े किसके साथ करूंगी, ताने किसे कसूंगी? नौकरानी को और किसको माँ? सच में तू तो एक नंबर का गधा है गधा, दिमाग में अकल नहीं है, भूसा भरा है भूसा, बेवकूफ कहीं का। नकुल बेटा, क्यों हम दोनों को इतनी तकलीफ दे रहा है? मान जाना अपनी माँ की बात। देखिए पापा, एक लड़की जब बहू बनकर अपने ससुराल जाती है तब वो पूरी तरह बदल जाती है। आपके जमाने में होता होगा सब कुछ शिद्दत से, लेकिन आजकल के इस जमाने में आपको जैसी बहू चाहिए ना, वैसी बहू मिलना बहुत मुश्किल है पापा।
अरे आधे से ज्यादा लड़कियों को तो खाना बनाना भी नहीं आता। मैं तो आप दोनों का भी ख्याल रखना चाहता हूँ, लेकिन आपका ख्याल कोई बहू नहीं रख पाएगी पापा। तू फिर मेरी बात नहीं समझ पा रहा बेटा, आखिर ऐसे क्यों करता है तू? क्यों मेरा खून जला रहा है? आखिर क्या मिलता है तुझे ये सब करके? आप चाहे कुछ भी कह लो माँ, लेकिन मैं जानता हूँ कि मैं सही कह रहा हूँ। शादी कोई छोटी बात नहीं है, वो एक बहुत बड़ी बात है। और आजकल के इस जनरेशन में शादी जैसा कॉन्सेप्ट ही नहीं चलता। इसीलिए मेरी तरफ से शादी के लिए तो आपको हमेशा ना ही मिलेगी। और अगर आपको खाना बनाने वाली चाहिए, लड़ने झगड़ने वाली चाहिए, तो ये काम तो मैं भी बखूबी कर सकता हूँ, लेकिन इसके लिए बहू लाने की क्या जरूरत है? ये सारी खूबियां मुझ में भी तो है, और मेरे होते हुए आपको किस चीज की कमी है फिर? बलवंत और महिमा के समझाने पर भी नकुल उनकी कोई बात नहीं मानता और वो अपनी एक ही रट लगाए रहता है। फिर एक दिन वो एक पार्टी में जाता है, तब वहां पर सभी कपल्स होते हैं। उतने में उसे महिमा का वीडियो कॉल आता है और वो उसे ताना मारती है, तेरी शक्ल देखकर ही समझ पा रही हूँ कि तू वहां पर सारे कपल्स के बीच में बैठा है और इसीलिए काफी बोर भी हो चुका है। इसीलिए कहती हूँ बेटा, अपनी लाइफ भी सेट कर ले और कोई पार्टनर देख ले, ताकि तुम जब पार्टियों में जाओ तब वहां पर बोर ना हो। अरे माँ, आपके पास ये टॉपिक छोड़कर दूसरा कोई टॉपिक नहीं है क्या? जब देखो तब एक ही बात करती रहती हो, बार बार शादी की बात करके। प्लीज मुझे परेशान मत कीजिए माँ। इतना कहकर नकुल महिमा का वीडियो कॉल कट कर देता है, जिस कारण महिमा काफी दुखी हो जाती है। फिर रात में पार्टी खत्म होने के बाद नकुल वापस अपने घर आता है। माँ, आपने दवाई खाई कि नहीं? और आज आप मंदिर गई होंगी ना, मुझे प्रसाद तो दीजिए। माँ, मैं आपसे बात कर रहा हूँ। पापा, माँ कुछ बोल क्यों नहीं रही? आखिर क्या हुआ है माँ को? नकुल बेटा, तेरी माँ ने मौन व्रत धारण कर लिया है। क्या? हाँ बेटा, जब तक तुम शादी करने के लिए राजी नहीं हो जाते तब तक ये अपना मौन व्रत नहीं तोड़ने वाली। इसने ये कसम खा ली है बेटा। माँ, ये क्या बचपना है और ये कैसी जिद है? आप क्यों मुझे और टेंशन दे रही हो? प्लीज अपना यह व्रत तोड़ दो और मुझसे बात करो माँ। महिमा नकुल से कोई बात नहीं करती और वहां से अपने कमरे में चली जाती है। नकुल की शादी की चिंता के चक्कर में महिमा की तबीयत पर बहुत बुरा असर पड़ता है और वह बीमार पड़ जाती है। हे भगवान, महिमा तुम्हें तो कितना तेज बुखार आया है। मैं अब भी ठंडी पट्टी लाता हूँ और दवाई भी। फिर बलवंत महिमा की अच्छे से देखरेख करता है और हर वक्त बस उसके पास ही बैठा रहता है और अपनी माँ की ये हालत देखकर नकुल बहुत घबरा जाता है। नहीं, माँ की ये हालत सिर्फ मेरे वजह से हुई है। मुझे माँ का ये मौन व्रत तोड़ना ही होगा। अगर मेरे शादी के लिए मानने से उनकी तबीयत ठीक हो सकती है और वो खुश हो जाएंगी तो यही सही, मैं तैयार हूँ शादी के लिए। फिर नकुल अपनी माँ के पास चला जाता है। माँ, मैं शादी करने के लिए तैयार हूँ माँ। आप और पापा जिस लड़की से मेरी शादी कराओगे मैं खुशी खुशी कर लूंगा, लेकिन प्लीज आप अपना ये मौन व्रत तोड़ दीजिए माँ, और प्लीज मुझसे बात कीजिए। नकुल के मुंह से ये बातें सुनकर महिमा का चेहरा खिल उठता है और वो उठकर बैठ जाती है। क्या सच में? देख बेटा, तेरी ये हाँ सुनकर ही मेरे शरीर में कैसे जान आ गई। लेकिन बेटा, मैं जानती हूँ कि ये बात तो सिर्फ तू मेरा मन रखने के लिए कर रहा है और तूने अपने मर्जी के खिलाफ जाकर हाँ की है। नहीं माँ, ऐसी कोई बात नहीं है। चुप कर तू, हम तेरे माँ बाप हैं और तेरे चेहरे के हाव भाव देखकर ये साफ पता चल रहा है कि शादी के फैसले से तू नाखुश है। नकुल बेटा, तुझे मेरी सो, सच सच बता बेटा, आखिर तू शादी क्यों नहीं करना चाहता? आखिर वो क्या बात है जो तुझे इतना सताए जा रही है? अरे माँ, मैंने अपने कई दोस्तों को देखा है, किसी के अपने बीवी के साथ रोज झगड़े होते हैं तो किसी ने शादी के कुछ महीनों बाद ही तलाक का फैसला ले लिया है। और मेरी नजर में अभी तक जिन लोगों ने शादियां कर ली है उसमें कोई भी खुश नहीं है, इसीलिए मुझे भी इस झंझट में पड़ना ही नहीं था। नहीं बेटा, हर सवाल का जवाब होता है। कोई खुश नहीं है। आखिर क्यों खुश नहीं है? देख बेटा, जब दो लोग साथ आते हैं तब उन दोनों के विचार और जीवन जीने का तरीका सब कुछ अलग होता है, लेकिन उन दोनों को भी एक दूसरे के विचारों को और जीवन जीने के तरीके को स्वीकारना होता है। इसे ही तो एडजस्टमेंट कहते हैं। देख बेटा, माँ बाप, भाई बहन, दोस्त यार, ये सभी लोग एक समय के बाद अपने अपने जीवन में व्यस्त हो जाते हैं, लेकिन जीवन साथी ही एक ऐसा व्यक्ति होता है जो हमारे हर सुख दुख में हमारे साथ खड़ा होता है। अब तू ही देख ले, आज जब मेरी तबीयत बिगड़ गई थी तब तेरे पापा ने कितने अच्छे से मेरी देखरेख की। इसी से तो कुछ सीख ले। हाँ माँ, आपकी बात भी सही है, लेकिन मुझे ये बताओ, शादी के बाद दो लोगों में आखिर झगड़े क्यों होते हैं? देख नकुल बेटा, अगर शादी के बाद तू अपने साथी से ये उम्मीद रखेगा कि वो तेरे हिसाब से ही चले तो ये नहीं हो सकता। और अगर तुझे कोई उम्मीद रखनी ही है तो दोनों को साथ में बैठकर समझदारी से बात करनी होगी। अरे पूरा जीवन साथ बिताने के लिए ही तो जीवन साथी होता है, और झगड़े होने पर समझदारी से उस झगड़े को मिल बांटकर सुलझाना, यही तो रिश्ते को बचाता है। और यही एक काम है जो सब लोग नहीं करते, और इसी की वजह से रिश्ते टूट जाते हैं बेटा। अपनी माँ से ये सारी बातें सुनकर नकुल की आंखें खुल जाती हैं और उसे शादी का महत्व समझ में आता है। माँ, आपने कितनी खूबसूरती से मुझे सब कुछ समझाया है। सच में मैं कितना बेवकूफ था जो अपने मन में शादी के खिलाफ इतनी कड़वाहट घोले बैठा था, लेकिन आज मुझे समझ आया है कि सही से निभाई जाए तो शादी से बढ़कर इस दुनिया में और कोई भी सुंदर रिश्ता नहीं है। मैं अब सच में पूरे तहे दिल से तैयार हूँ शादी करने के लिए। ये हुई ना बात मेरे लाल, मैं जानती थी कि तू मान जाएगा और ये बात तो दिल से कह रहा है। इससे बड़ी खुशी और क्या हो सकती है मेरे लिए। फिर कुछ ही दिनों के बाद महिमा एक अच्छे घराने की लड़की ढूंढती है और फिर अपने बेटे की शादी कराकर अपने घर में बहू का स्वागत करती है।
सोनिया अपनी सास उमा के साथ रहती है। जब से वह शादी करके घर आई होती है, तब से वो रोजाना मूली के पराठे ही बनाया करती है। माँ जी, प्रफुल्ल, ये लो गर्मा गर्म मूली के पराठे और ये हरी चटनी। अरे यार, फिर से मूली के पराठे, ये तुमने क्या लगा रखा है सोनिया? हर रोज मूली के पराठे खा खाकर पेट में गैस का गुब्बारा बन चुका है। अरे बहू, रसोई के सामान लाने के लिए तू तो कितने पैसे लेती है, लेकिन मूली छोड़कर तू कुछ भी लाती नहीं और फिर हमें ये मूली के सड़े हुए पराठे खिलाती है, बेवकूफ कहीं की। अरे माँ जी, मैं तो आपको मूली के ही पराठे खिलाती हूँ ना, थोड़ी ना पिज्जा बर्गर जैसे अनहेल्दी पकवान खिलाती हूँ। आपको पता भी है मूली कितनी पौष्टिक होती है। हाँ हाँ, हमें अच्छे से पता है कि मूली कितनी पौष्टिक है और कितनी घातक। हम्म, दरअसल सोनिया को बाकी सब्जियां बनाने आती ही नहीं थी, जिस कारण वो पराठे ही बनाया करती है और पराठों में भी मूली के पराठे उसे बहुत अच्छी तरह से बनाने आते हैं। एक दिन उनके घर पर प्रफुल्ल के चाचा जी और चाची जी आते हैं, तभी सोनिया उन्हें भी मूली के पराठे ही परोसती है। अरे सोनिया बहू, ये क्या, कल भी तो हमने मूली के पराठे ही खाए थे और आज फिर वही। सब्जियां मिलती नहीं क्या यहाँ बाजार में? उमा, ये हर रोज मूली के पराठे ही क्यों बनते हैं तुम्हारे घर? नहीं नहीं, वो दरअसल देवर जी, बहू को मूली के पराठे बनाना बहुत पसंद है, इसीलिए वो यही बनाती रहती है। सोनिया बहू, शाम को कुछ और बना देना। नहीं माँ जी, शाम को भी मूली के पराठे ही बनेंगे और चाचा जी और चाची को भी ये खाना पड़ेगा। क्या? उतने में चाची जी की गैस छूट जाती है और वो एक जोरदार पाद मारती है। घर वाले सभी अपने नाक पर हाथ रख लेते हैं। अरे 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 रत्ना, ये तुमने क्या कर दिया? तुमने तो ऐसा एटम बम फोड़ा है कि घर में हर तरफ गंदी बदबू वाला धुआं फैला है। अब क्या करूं जी, मूली के पराठे खाऊंगी तो ऐसा ही होगा ना। तभी उनके बाद चाचा जी भी तुरंत पाद मारते हैं। लगता है आप दोनों को भी बहुत ज्यादा गैस हो गई है, लेकिन आप दोनों चिंता मत कीजिए, मैं आप दोनों के लिए अभी चूरन ला देता हूँ। फिर प्रफुल्ल उन दोनों के लिए चूरन लाता है और वो खाने के बाद उन दोनों को आराम मिलता है। लेकिन अगले दिन ही वो दोनों अपना सूटकेस पैक करके जाने लगते हैं। अरे चाचा जी, चाची जी, आप दोनों जा रहे हो? हाँ प्रफुल्ल बेटा, हम दोनों अब मूली के पराठे और नहीं खा सकते। मूली के पराठे खा खा कर कहीं हमारा पेट ना फट जाए, हमें तो बस उसी का डर है। अरे चाचा जी, चाची जी, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? आपको नहीं खाना तो मत खाइए, लेकिन रीता दीदी और उदित भाई साहब के लिए मैं कुछ मूली के पराठे बांध देती हूँ, बस दो मिनट रुकिए। अरे नहीं सोनिया बहू, भूल कर भी ऐसा मत करना, वरना हमें तो मूली के पराठे देखकर ही गैस हो जाएगा। चलो चलो जल्दी चलो। मूली के पराठों का नाम सुनकर चाची जी और चाचा जी फटाफट वहां से चले जाते हैं। उनके जाने के बाद बचे हुए सारे मूली के पराठे सोनिया अकेली ही खा जाती है और रात में सोते समय वो प्रफुल्ल के पास जाती है। प्रफुल्ल बेबी, बहुत दिन हो गए हैं, तुमने मुझे किसी ही नहीं दी, चलो अब मुझे गुड नाइट किसी दे दो। ईयू, दूर हटो सोनिया, आज तुमने ढेर सारे मूली के पराठे खाए हैं और तुम्हारे मुंह से उन्हीं की बदबू आ रही है, छी। इतना कहकर प्रफुल्ल सोनिया को धक्का मारता है और सोनिया उल्टी होकर बेड के नीचे गिर जाती है। ये क्या बात हुई प्रफुल्ल, अब मूली खाई है तो गंदी बदबू तो आएगी ही ना, थोड़ी ना परफ्यूम वाली सुगंध आएगी। हम्म, जाओ, तुमसे तो बात ही नहीं करनी मुझे। हाँ हाँ मत करो, जाओ, मुझे भी कोई शौक नहीं है तुम्हारे मुंह से गंदी बदबू सूंघने का। सोनिया को उमा और प्रफुल्ल बहुत डांटते थे, लेकिन फिर भी उसकी मूली के पराठे बनाने की आदत जाती ही नहीं। उमा ही घर में दूसरी सब्जी बनाती है, लेकिन सोनिया तो सिर्फ मूली के पराठे ही बनाती थी। एक दिन वो अपने आंगन में मूली की खेती करती है और बहुत अच्छी मूली उगाती है। देखिए माँ जी, कितनी अच्छी मूली उगी है। अब तो मैं इन सबसे रोजाना एकदम ताजे वाले मूली के पराठे बनाया करूंगी और सबको अपने हाथों से खिलाऊंगी। तू ही खाती बैठ इन मूली के पराठों को, हम ना खाने वाले तेरे हाथ के मूली के पराठे। उसी दिन सोनिया दोपहर में घोड़े बेचकर सो जाती है। तभी उमा चुपके से सारी मूलियां तोड़कर बोरी में भरती है। इससे पहले कि ये फिर से दुनिया भर के मूली के पराठे बनाए, मैं इन सारी मूलियों को बाजार में सब्जी वाले को बेचकर आती हूँ, वही सही रहेगा। फिर उमा बाजार में जाकर सब्जी वाले को सारी मूलियां बेचती है और जब सोनिया नींद से जागती है तब वो अपने मूलियों को गायब देखती है। ये क्या हो गया माँ जी, मेरी सारी मूलियां किसने उखाड़ कर चुरा ली?
हे भगवान, ये तो बहुत ही बुरा हुआ बहू। लगता है वो चोर भी तुम्हारी तरह ही बेवकूफ था, जो चुरा चुरा कर वो मूली ही चुरा कर ले गया। ऐसा मत कहो माँ जी। लेकिन उमा के सारी मूलियां बेचने के बाद भी सोनिया अपनी हरकतों से बाज नहीं आती। अगले दिन वो घर के खर्चे के लिए प्रफुल्ल से पैसे मांगती है। प्रफुल्ल, खर्चे के लिए मुझे पैसे दे दो और जल्दी करो, वरना मार्केट में भीड़ हो जाएगी। ठीक है सोनिया। रुक जा प्रफुल्ल बेटा, तू इस कलमुही को एक रुपया भी नहीं देगा, समझा तू? लेकिन क्यों माँ जी? तुझे मेरा बेटा घर के खर्चे के लिए इतने पैसे देता है, लेकिन तू सारे पैसे बस मूलियों को खरीदने में ही गवा देती है। और अब तो तेरी खेती का भी सत्यानाश हो चुका है, इसीलिए अब तू ढेर सारे मूलियां खरीद कर लाएगी और महीने भर तो उन्हीं मूलियों के पराठे बनाकर हमें खिलाएगी। लेकिन माँ जी। लेकिन वेकिन कुछ नहीं सोनिया, माँ बिल्कुल सही कह रही है। तुम पैसों को सिर्फ मूली खरीदने के लिए ही बर्बाद करती हो। अब से तुम्हें कोई पैसे वैसे नहीं मिलेंगे। ठीक है, मत दो मुझे पैसे, जाओ, मेरी फ्रेंड के आंगन में मूली की खेती है, मैं वहां से मूलियां लाऊंगी। फिर सोनिया अपनी सहेली की खेती में से मूलियां लाती है और कोई खाए या ना खाए, वो उन मूली के पराठों को जरूर खाती है। एक दिन वो अपनी सहेलियों के साथ किटी पार्टी के लिए जाती है, तभी उसके पेट में बहुत गुड़गुड़ होने लगती है। ओह नो, मेरे पेट में तो बहुत गुड़गुड़ हो रही है, कहीं मेरी गैस ना छूट जाए इधर। इससे पहले कि ऐसा कुछ हो, कटले कटले यहाँ से सोनिया। अरे सोनिया, किस सोच में है तू? चल इसे खा, ये पकौड़े मैंने बनाए हैं। और सोनिया, तू तो आजकल बहुत मोटी हो गई है। हाँ, वो मैं घर में ही रहती हूँ ना, और एक्सरसाइज भी नहीं कर पाती, इसीलिए। अरे यार, तेरे मुंह से तो कितनी गंदी बदबू आ रही है, छी। सोनिया अपने आप को बहुत कंट्रोल करती है, लेकिन उसकी पात निकल ही जाती है और उसकी पात के कारण वहां बहुत गंदी बदबू फैल जाती है। हाय हाय, अरे सोनिया, कितनी गंदी गैस छोड़ी है तूने, मैं तो बेहोशी हो जाऊंगी। छी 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 छी।
ये सब तेरे मूली के पराठे ही है। ओए पदोड़ी, तुझे कम खाने में क्या होता है? कितना गंदा पाद मारती है तू। <laughs> सोनिया की सारी सहेलियां उसका खूब मजाक उड़ाती है, जिस कारण सोनिया को बहुत बुरा लगता है। उसके बाद सोनिया घर आकर बहुत रोती है और उमा को सब बताती है कि कैसे मूली के पराठों के कारण उसकी इज्जत की धज्जियां उड़ गई। माँ जी, मेरी बहुत बेइज्जती हो गई आज। तो आज तक मैं तुझे किसी और भाषा में समझा रही थी क्या? मत बना मत बना, लेकिन नहीं, तुझे तो मूली के पराठे बनाए बगैर चैन ही नहीं मिलता। अरे अगर तुझे मूली के पराठों के अलावा कुछ बनाने आता नहीं तो मुझसे सीख लेना, आज नहीं तो कल सीखी जाएगी तू। हाँ माँ जी, आप सही कह रही हो, मुझे माफ कर दीजिए माँ जी। अब से मैं मूली के पराठे नहीं बनाऊंगी और आपसे खाना बनाना सीख लूंगी। उस दिन के बाद से सोनिया मूली के पराठे बनाना बंद कर देती है और उमा से खाना बनाना सीखती है।